Hello everyone my name is Bibaswan तो आज हम बात करने वाले Screening Test जो होता है Jadavpur University में, और इसका रिलेटेड जो भी एडवांटेज तुम्हें मिलेगा, जो एडवांटेज तुम्हें नहीं मिलेगा, हर कुछ चीज़ मैं डिस्कस करूँगा इस वीडियो में। बहुत सारा ऐसा मिथ्स है Screening Test के बारे में जो मैं आज बास्ट करने वाला हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ मिथ्स मैं बोलना चाहता हूँ कि जो लोगों को लगता है, जो असली में सच सच्चाई नहीं है, वो मैं बताना चाहता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल लोगों को लगता है जादवपुर में कोई भी ब्रांच मैं ले, ले लूँगा, उसके बाद स्क्रीनिंग में मैं टॉप टेन और टॉप फाइव में आ जाऊँगा, और उसके बाद जितना भी software कंपनी है उसमें मैं एलिजिबल हो जाऊँगा। लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ध्यान से सुनो, Screening Test first of all कौन देता है Screening Test? Screening Test देता है जो ब्रांच सीएससी और IT नहीं है, ठीक है। सीएससी और IT छोड़ के जितना भी ब्रांचेस है उन सब ब्रांचेस Screening Test देता है। और वो कब होता है? थर्ड ईयर के स्टार्टिंग में एक होता है जो इंटर्नशिप्स के लिए होता है, और फोर्थ ईयर के स्टार्टिंग में होता है जो एफ टी मतलब फुल टाइम इंजीनियर के लिए होता है। तो इसका मतलब दो Screening Test होगा, एक इंटर्नशिप के लिए, एक प्लेसमेंट के लिए, ठीक है। तो ये लोग दे सकता है। उसके बाद कौन-कौन का क्राइटेरिया कैसा होता है, ठीक है। सी एस I T छोड़ दिया तो उसके बाद E T C E, electrical, I E E, इन तीनों जो ब्रांचेस है, इन तीनों ब्रांच को स्क्रीनिंग में बैठता है। लेकिन ऐसा हार्डली कोई कंपनी ऐसा है कि स्क्रीनिंग में अगर अच्छा करो, करोगे और तुम इलेक्ट्रिकल या इंस्टीट्यूट में पढ़ोगे तो उसके बाद तुम्हें एलिजिबल होगा, ऐसा हार्डली कोई कंपनी है। अगर एक कंपनी इस इलेक्ट्रिकल इंस्टीट्यूट ई को अलाउ करना चाहता है तो डायरेक्टली अलाउ करेगा या फिर अलाउ ही नहीं करेगा, ठीक है। स्क्रीनिंग के थ्रू कोई इलेक्ट्रिकल का स्टूडेंट या फिर इंस्टीट्यूट का स्टूडेंट एलिजिबल हो रहा है, ये मैंने नहीं सुना है, और ये हार्डली ऐसा कोई कंपनी होता है, ठीक है। For example, for example Salesforce जो कंपनी है, सेल्स फोर्स सी एस ई और IT को ही अलाउ करता है, स्क्रीनिंग नहीं देखता है, ठीक है। और, और एक कंपनी का नाम है साइनॉप्सिस जो इंस्टीट्यूट तक डायरेक्टली अलाउ कर देता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, अगर तुम E T C electrical institute पढ़ते हो तो स्क्रीनिंग देने का कोई खास एडवांटेज नहीं होगा तुम्हें, लेकिन फिर भी तुम बैठ, बैठ सकते हो, तुम कहाँ स्टैंड कर रहे हो तुम देख सकते हो। अब आता है उसके बाद क्या है, ठीक है। उसके बाद पावर इंजीनियरिंग और मैकेनिकल, इन दोनों डिपार्टमेंट में थोड़ा थोड़ा कंपनीज ऐसा है जो डायरेक्टली अलाउ कर देता है, स्क्रीनिंग नहीं लगता है, लेकिन बाकी डिपार्टमेंट्स को लगता है। फॉर एग्जांपल इस साल ओरेकल जो कंपनी है वो मैकेनिकल को डायरेक्टली अलाउ किया था और बाकी डिपार्टमेंट्स को स्क्रीनिंग टॉप हंड्रेड अलाउ किया था। और एक और एग्जाम्पल देता हूँ, अमेजॉन, अमेजॉन पावर को डायरेक्टली अलाउ किया था और दूसरे डिपार्टमेंट को टॉप थर्टी बोला था। उसके बाद, उसके बाद बाकी लोगों को रिजेक्ट कर दिए, वो डिफरेंट बात है, लेकिन तो स्क्रीनिंग में टॉप थर्टी था अमेजॉन में और पावर को डायरेक्टली अलाउ किया था, ठीक है। तो मैकेनिकल और पावर अगर पढ़ोगे तो software कंपनीज में थोड़ा एज मिलेगा, ऐसा नहीं कि इंस्टीट्यूट लेवल का एज मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा एज मिलेगा कुछ कुछ कंपनीज के लिए। उसका मैकेनिकल पावर छोड़कर जो ब्रांचेस है, chemical production, F T B, civil construction और प्रिंटिंग और मेटलर्जी, इन सब ब्रांचेस में तुम्हें स्क्रीनिंग से तुम्हें एडवांटेज लेना होगा। तो तुम कैसा एडवांटेज ले सकते हो? ऐसा ऐसा अगर मान लो हंड्रेड Software कंपनीज आता है, उसमें अप्रोक्सीमेटली फोर्टी कंपनी थर्टी से फोर्टी ऐसा कंपनीज है जो स्क्रीनिंग का रिजल्ट देखता है, और सिक्सटी का ऐसा कंपनीज है जो स्क्रीनिंग से कोई मतलब ही नहीं रखता है। अगर वो पहले ही बोल देगा कि हमें सिर्फ इंस्टीट्यूट तक अलाउ करना है, स्क्रीनिंग फ्रीनिंग हमको नहीं पता है, ठीक है। ये ये एकदम सच्चाई है। तुम्हें ये लगता है कि मैं मैं कोई भी ब्रांच ले लूँगा और स्क्रीनिंग में टॉप करूँगा तो हर कंपनी अलाउ कर देगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ऐसा बहुत सारा कंपनी अलाउ करता है, लेकिन ऑल कंपनीज तुम्हें कभी भी नहीं अलाउ करेगा, ठीक है। तो हम कितना रैंक आना चाहिए स्क्रीनिंग में, तो कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। फॉर एग्जांपल इंटर्नशिप में श्रोडिंगर नाम का एक कंपनी आया था, वो टॉप टेन अलाउ किया था, सिर्फ सिर्फ टॉप टेन। मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल वो अलाउ किया C S C I T E T C electrical institute तक डायरेक्टली अलाउ हुआ था। उसके बाद टॉप टेन जितना भी ब्रांचेस है टॉप टेन अलाउ किया था श्रोडिंगर में, ठीक है। उसके बाद रेजर पे कंपनी जो है वो इंटर्न में आता है, वो टॉप हंड्रेड अलाउ किया था। उसके बाद गपशप ओराकल जो प्लेसमेंट में आता है वो पॉजिटिव स्कोर वाले को अलाउ किया था, मतलब स्क्रीनिंग में कुछ भी रैंक हो तुम्हें अगर पॉजिटिव स्कोर मिले तो तुम एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है, ऐसा था। तो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है कि कितना अलाउ करेगा कितना अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। जैसे कि एसानीफाई नाम का एक कंपनी है, वो भी आ, वो मैकेनिकल तक डायरेक्टली अलाउ था और बाकी डिपार्टमेंट्स का टॉप हंड्रेड स्क्रीनिंग में, ठीक है। तो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है, इसलिए तुम अगर स्क्रीनिंग में टॉप थर्टी आ जाओ तो लगभग तुम सेफ साइड में रहोगे कि जितना भी कंपनी स्क्रीनिंग के थ्रू एलिजिबल होता है वो तुम बैठ सकते हो, लेकिन सारा कंपनी तुम बैठ नहीं सकते, लेकिन बहुत सारे कंपनी में एज तुम्हें मिलेगा, ठीक है। तो Screening Test के बारे में थोड़ा बहुत मैंने आइडिया दिया, अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखना। और Screening Test, हाँ अच्छा, Screening Test में क्वेश्चंस कैसा आता है, ठीक है। Screening Test में क्वेश्चन आता है मीडियम लेवल का क्वेश्चन आता है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो बहुत ही बेसिक लेवल का आता है, थोड़ा बहुत कोडिंग लोगों को अगर पता है तो वो कर देगा। सेकंड क्वेश्चन थोड़ा लॉजिकल बेस्ड, थोड़ा थोड़ा लॉजिकल होता है, जैसे कि टू पॉइंटर्स बाइनरी सर्च वगैरह टॉपिक से क्वेश्चन आता है। थर्ड क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा हार्डर साइड हो जाता है, जैसे कि स्लाइडिंग विंडो स्टैक वगैरह क्वेश्चंस जनरली पूछता है, ठीक है। टू पॉइंटर्स का थोड़ा डिफिकल्ट वर्जन क्वेश्चन रहता है, और कुछ कुछ टाइम तो डायनेमिक प्रोग्रामिंग भी दे दे देता है थर्ड क्वेश्चन में। और फोर्थ क्वेश्चन कम्प्लीटली ट्री और ग्राफ से होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत मैंने आइडिया दिया स्क्रीनिंग का क्वेश्चन कैसा कैसा होता है। अगर तुम चार में से अगर तीन क्वेश्चन एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट अगर कर दिया तो तुम आसानी से टॉप ट्वेंटी थर्टी में रैंक आ जाएगा तुम्हें, ठीक है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो दो Screening Test होता है, हर डिपार्टमेंट को एडवांटेज नहीं मिलता है स्क्रीनिंग से, और स्क्रीनिंग का क्वेश्चंस लगभग मीडियम लेवल का होता है। जो लीट कोड का जो कॉन्टेस्ट होता है वो ऐसा ही लगभग सिमिलर टाइप का होता है स्क्रीनिंग का टेस्ट। वो कंडक्ट करता है कंपनी कंडक्ट नहीं करता है, वो कंडक्ट करता है जादवपुर का कोडिंग क्लब, ये कंडक्ट करता है, ठीक है। और इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तुम सीनियर से अगर पूछोगे तो शायद मिल सकता है।
वो कैसा क्वेश्चन आता है वो तुम देख सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।